नमस्कार दोस्तों जो आज को हमारा टॉपिक है वो क्वांटम मेरिट का है क्वांटम मेरिट जो है दोस्तों लेटिन वर्ड है जिसका मतलब है कि एज मुच एज इस डिजर्ब जब भी दोस्तों कोई पार्टी जो है वो प्रिच आफ दा कॉंट्रेक्ट करती है या फिर दूसरी पार्टी को प्रिवेंट करती है कॉंट्रेक्ट प्रफॉर्म करने से और जो इंजर्ब पार्टी होती है जो कि अपना पार्ट कुछ प्रफॉर्म कर चुकी होती है वो contract को discharge समझ लेती है कि भाई ठीक है मेरी तरफ से contract खत्म है और मैंने जो part perform किया है या जितना भी मैंने services दी है उनको recover करने के दिए मैं quantum merit के अंडर जाके उसको recover करूँ इसमें दोस्तों हमारे पस एक example जिसे माल लिए कि A promise करता है B से कि भाई मैं आपको 500 bag of the rice दूँगा अब उसमें जो 100 bag हैं जो 100 bag हैं वो पहले वो दे देता है A, B को और B की तरफ से ये कहा जाता है बाद में कि भाई मुझे बाकी rest of the 400 bag नहीं चाहिए तो यहाँ पर A जो है दोस्तों वो quantum merit के अंडर जो 100 bag उसे डिलिवर किये हैं उनकी value को ले सकता है B से claim कर सकता है अगर B 100 bag की value देने से इंकार करता है तो हलाए कि उसके पास as a damages में भी जाना का option है कि वो damages claim कर सकता है compensation के रूप में जब वो damages claim करेगा दोस्तों तो उसकी position होगी contract करने की बात की जबकि quantum merit के अंदर जो position है आपकी वो contract करने से पहले की restore की जाती है यानि कि damages जो होते हैं वो loss के लिए होते हैं quantum merit जो होता है जो की part आपने अपने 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 प्रफॉर्म कर दिया है कि भही मुझे इस से back ले जाके इसकी जितनी मुझे आप value देना चाहते हैं किया जाता है ज्यानि कि जो भी profit आपको होना था तो हम दूसरे तरीके से ये भी कह सकते हैं कि quantum merit जो है एक तरह का alternative है कि अगर आप damages नहीं claim करना चाहते हैं तो आप quantum merit को भी claim कर सकते हैं अगर इस तरह की situation arise होती है तो quantum merit को दोस्तो restitution भी कहा जाता है जैसे मैंने आपको कहा कि किसी की position को restore कर देना बापस से और इसके साथ दोस्तों ये भी कहा जाता है कि जो quantum merit की remedy है वो quasi contractual है यानि कि half contractual है बड़ी अबसी बात है कि अगर एक part perform हुआ है तो वो half contractual ही हुई और last में दोस्तों जो quantum merit की remedy है वो कभी भी उस party को नहीं मिलती है जिसने की breach of the contract किया हो चाहे फिर उसने अपना part चोच perform कर ही दिया हो तब भी उसको remedy ये नहीं मिलती है झाल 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 झाल